हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे से होंगे और अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए कि उनका जो बोर्ड एग्ज़ाम की डेट शीट है वो सीबीएसई ने रिलीज़ कर दी है। तो उसी के रिगार्डिंग आज मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। फर्स्ट है आपका कि जो सीबीएसई है, सीबीएसई ने अपना डेट शीट से पहले एक छोटा सा सर्कुलर दिया है। तो इस सर्कुलर में जो सीबीएसई वो क्या बोल रही है कि उन्होंने कुछ पॉइंट्स जो सीबीएसई है वो आपके साथ शेयर कर रही है कि जब सबसे पहले वो क्या कहते हैं, उन्होंने उन्होंने हर एक एग्ज़ाम के बीच में सफिशिएंट गैप दिया है, ये सीबीएसई बोल रही है, ठीक है। सेकंड कहती है कि उन्होंने जैसे जो नॉन मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने जेईई मेन का भी एग्ज़ाम देना है, तो इस बात का भी उन्होंने ध्यान रखा है डेट शीट बनाते टाइम कि वो जो डेट है वो क्लैश ना हो जाए बच्चों की। देन सीबीएसई फिर क्या कहती है कि जो डेट शीट है वो प्रिपेयर करते टाइम उन्होंने बहुत ज़्यादा माइन्यूट जो चीज़ें हैं उनको भी ध्यान में रखा है कि जैसे प्लस टू के स्टूडेंट्स हैं उनके पास टू सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन होता है, तो वो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में जैसे एक ही डेट डेट में बच्चों का दो एग्ज़ाम क्लैश ना हो जाए, तो इस चीज़ का भी सीबीएसई ने बहुत ध्यान रखा है। फिर कहती है सीबीएसई कि the time to start the exam क्या है, टेन थर्टी ए एम है, ठीक है। सुबह मॉर्निंग में आपके टेन थर्टी से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। और फिर कहते हैं कि जो सीबीएसई कहती है कि जो date sheet is issued much in advance so that students can prepare well for their examination, कि जो डेट शीट है वो बहुत टाइम पहले सीबीएसई ने रिलीज़ कर दी है। जो सीबीएसई स्टार्टिंग से ही बोल रहे हैं कि फिफ्टीन फैब से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो सीबीएसई कहते हैं कि हमने उसी को चीज़ को ध्यान में रख के हमने जो डेट शीट है वो बहुत पहले रिलीज़ कर दी है। तो चलिए स्टूडेंट्स अब स्टार्ट करते हैं अपनी डेट शीट। सबसे पहले हम हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ स्टूडेंट्स के लिए। तो जो क्लास टेंथ स्टूडेंट्स हैं उनका जो वैसे तो आपके जो एग्ज़ाम है वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं, आपके फिफ्टीन फैब से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। जैसे फिफ्टीन फैब को आपका पेंटिंग है, जैसे राई है, तमंग है, ये इस तरह के एग्ज़ाम है। फिर आपका जो सिक्सटीन को है, सिक्सटीन को क्या है, सिक्सटीन को भी आपका कुछ स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम जैसे सिक्योरिटी है, ऑटोमोटिव है, ब्यूटी एंड वेलनेस है, फूड प्रोडक्शन है, फ्रंट ऑफिस ऑपरेशन है, इस तरह के जो एग्ज़ाम है वो आपके सिक्सटीन्थ को है। फिर सेवनटीन्थ को जो है ये हिंदुस्तानी म्यूज़िक है, ये आपका सेवनटीन्थ को है। और फिर ट्वेंटियथ फैब को आपका अरबिक, तिब्बतन, ये कुछ लैंग्वेजेस हैं, ये आपका ट्वेंटियथ फैब को है, ठीक है। फिर आपका twenty fourth Feb, twenty fourth Feb को आपका क्या एग्ज़ाम है, उर्दू है, बंगाली है, तमिल, तेलुगु, इस तरह की लैंग्वेजेस हैं। देन ट्वेंटी सेवन्थ आपका जो मेन एग्ज़ाम है वो कब है, ट्वेंटी सेवन्थ फैब को है, और वो किस चीज़ का है, इंग्लिश का, ठीक है। सारे स्टूडेंट्स ध्यान से नोट करेंगे कि आपका जो फर्स्ट मेन एग्ज़ाम है वो ट्वेंटी सेवन्थ फैब को है इंग्लिश का।
देन उसके बाद फर्स्ट अक्टूबर को है आपका पंजाबी, सिंधी, मलयालम, इस तरह के एग्ज़ाम है। सेकेंड मार्च को फिर क्या है आपका नेशनल कैडेट कोप, एनसीसी है, तेलुगु है, इस तरह के एग्ज़ाम है आपके सेकेंड मार्च को। और फिर आपको फो, फोर्थ मार्च को, फोर्थ मार्च को फिर आपका मेन एग्ज़ाम है साइंस का, ठीक है। फोर्थ मार्च ये डेट आपने नोट कर लेनी है, ठीक है। फिर उसके बाद है सिक्स्थ मार्च को आपका होम साइंस है, मल्टी स्किल फाउंडेशन है। फिर नाइन्थ मार्च को आपका एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस है। इलेवेंथ मार्च को फिर आपका मेन एग्जाम है संस्कृत का, ठीक है। थर्टींथ मार्च को फिर आपका क्या है, कंप्यूटर एप्लीकेशन है, ठीक है। थर्टींथ मार्च को फिर आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन है। फिफ्टींथ मार्च को आपका सोशल साइंस का, ये फिर आपका मेन एग्जाम हो गया, ये भी डेट आपने नोट कर लेनी है। फिर सेवनटीन्थ मार्च को फिर आपका हिंदी का है, फर्स्ट एग्ज़ाम आपका इंग्लिश का है ट्वेंटी सेवन्थ फेब को, और उसके बाद सेवनटीन्थ मार्च का आपका हिंदी का है, ठीक है। उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को आपका लास्ट एग्ज़ाम है मैथमेटिक्स का, ठीक है। तो नोट कर लेनी है आपने जो main main date sheet, main main date है आपकी, जैसे ट्वेंटी सेवन्थ फेब को आपका इंग्लिश का है, फोर्थ मार्च का आपका साइंस का है, इलेवेंथ मार्च को आपका संस्कृत का है, और थर्टीन्थ मार्च को आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन है, फिफ्टींथ मार्च को आपका सोशल साइंस है, सेवनटीन्थ मार्च को हिंदी है, और लास्ट एग्जाम आपका ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को है मैथमेटिक्स का, ठीक है। तो ये सारी जो डेट्स हैं वो आपने अच्छे से नोट कर लेनी है और इसी के अकॉर्डिंग आपने अपनी प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। और ये कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हैं सीबीएसई ने स्टूडेंट्स के लिए कि जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने अपनी जो इंस्ट्रक्शन दी हैं वो टाइम टू टाइम फॉलो करेंगे। जो सीबीएसई इंस्ट्रक्शंस दे रहा है वो स्टूडेंट्स उनको फॉलो करेंगे। फिर सीबीएसई कहते हैं कि पेरेंट्स को भी अपने बच्चों पर ध्यान रखना है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करें। Then no communication device are allowed, कोई भी कम्युनिकेशन डिवाइस आपने एग्जामिनेशन सेंटर में नहीं लेकर जाना है। Then candidates will maintain strict discipline, discipline आपने मेंटेन रखना है। Then candidates will follow all instructions given on admit card, admit card पर जो भी आपके इंस्ट्रक्शंस होंगी वो आपने फॉलो करनी है। और duration of each each exam will be given in the date sheet and admit card, date sheet और एडमिट कार्ड पर आपकी ड्यूरेशन ऑफ ईच एग्जामिनेशन, हर एक एग्जाम कितने टाइम का है, दो घंटे का या तीन घंटे का है, वो आपके डेट शीट पर और एडमिट कार्ड पर मेंशन होगी। Then fifteen minutes reading time will be given to the students to read the question paper. Question paper को रीड करने के लिए हर स्टूडेंट्स को फिफ्टीन मिनट मिलेंगी। देन फॉर अपडेट, अब अगर कोई भी अपडेट आती है तो आपने W W W dot C B S E dot government dot in website पर जाना है, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं आपका प्लस टू एग्ज़ाम डेट शीट पर कि जो प्लस टू की एग्ज़ाम है वो कब से स्टार्ट होंगी। प्लस टू का भी जो मेन जो सीबीएसई ने फिफ्टीन फैब से ही स्टार्ट किया है। फिफ्टीन फैब को उनका फ़र्स्ट एग्ज़ाम है, उसके बाद है सिक्सटीन फैब को उनका बायोटेक है और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स है, इस तरह का एग्ज़ाम आपका सिक्सटीन फैब को है, ठीक है, ten thirty to one thirty, ठीक है। देन उसके बाद सेवनटीन फैब को एग्ज़ाम है आपका आ, कुछ डांसेस हैं और कुछ आपका जो बैंकिंग है और हॉर्टिकल्चर है, ठीक है। देन ट्वेंटियथ फैब को है आपका मेन एग्ज़ाम किस चीज़ का है, हिंदी का, ठीक है। ट्वेंटियथ फैब को है आपका मेन एग्ज़ाम हिंदी का ट्वेल्थ स्टूडेंट्स का, ठीक है। Then twenty first student sorry twenty first Feb को है आपका जैसे फूड प्रोडक्शन है, ऑफिस प्रोसीजर्स एंड प्रैक्टिसेस है, डिज़ाइन है, डाटा साइंस है, ठीक है। ये आपका ट्वेंटी फर्स्ट फैब को है। ट्वेंटी सेकेंड फैब को है आपका किस चीज़ का एग्जाम है, early childhood care and education and artificial intelligence, ठीक है। देन ट्वेंटी थर्ड फैब को आपका एग्ज़ाम है म्यूज़िक का, ऑटोमोटिव, हेल्थ केयर और कॉस्ट अकाउंटिंग, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ फैब को फिर आपका मेन एग्ज़ाम है इंग्लिश, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ फैब को फिर इंग्लिश है और ट्वेंटी फैब को आपका जो हिंदी है, ठीक है। देन ट्वेंटी फिफ्थ फैब को आपका जैसे रशियन है, ब्यूटी एंड वेलनेस है और मार्केटिंग है। देन आपका फिर है ट्वेंटी सेवन्थ फैब को, ट्वेंटी सेवन्थ फैब को अभी आपका किसका है, रिटेल है, एग्रीकल्चर, मल्टीमीडिया है। एंड ट्वेंटी एट्थ फैब को है आपका केमिस्ट्री का, ठीक है। जो मेन मेन एग्जाम है वो मेंशन कर रही हूँ। ट्वेंटी एट्थ फैब को आपका किसका है, केमिस्ट्री का है। देन फर्स्ट मार्च को आपका बंगाली है, फाइनेंशियल मार्केट है आपका, देन मेडिकल डायग्नोस्टिक है आपका, टेक्सटाइल डिज़ाइन है, ये आपका फर्स्ट मार्च को है। फिर सेकंड मार्च को आपका ज्योग्राफी है एंड देन थर्ड मार्च को है आपका योगा, थर्ड मार्च को आपका योगा है। फिर फोर्थ मार्च को आपका म्यूज़िक है एंड सिक्स्थ मार्च को आपका फिजिक्स है, ठीक है। सिक्स्थ मार्च को आपका किसका है, फिजिक्स है। देन उसके बाद है आपका नाइन्थ मार्च को आपका लीगल स्टडीज़ है और उसके बाद है टेंथ मार्च को आपका ये लैंग्वेजेस हैं, जैसे पंजाबी है, तमिल, तेलुगु, सिंधी, इस तरह की लैंग्वेजेस हैं। ये आपका आ, कब है ये, टेंथ मार्च को, ठीक है। इलेवेंथ मार्च को आपका मैथमेटिक्स है, फिर ये आपका मेन एग्जाम आ गया इलेवेंथ मार्च को मैथमेटिक्स है नॉन मेडिकल का। थर्टीन्थ मार्च को आपका फिजिकल एजुकेशन है, फोर्टीन्थ मार्च को आपका फैशन डिज़ाइन है और फिर ये आपका मेन एग्जाम आ गया। सिक्सटीन्थ मार्च को बायो का एग्जाम है, बायोलॉजी है। सेवनटीन्थ मार्च को आपका इकोनॉमिक्स है एंड उसके बाद है आपका एटीन्थ मार्च, एटीन्थ मार्च को आपका पेंटिंग ग्राफिक्स वगैरह है और ट्वेंटियथ मार्च को फिर आपका पॉलिटिकल साइंस है। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को आपका एनसीसी वगैरह है और ट्वेंटी सेकेंड मार्च को फिर आपका एग्ज़ाम है, टूरिज्म है, एयर कंडीशनिंग है और सेल्समैनशिप है, ठीक है। फिर ट्वेंटी थर्ड मार्च को आपका किसका है, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस है और कंप्यूटर साइंस का है ट्वेंटी थर्ड मार्च को, ठीक है।
देन उसके बाद है ट्वेंटी फिफ्थ मार्च को बिजनेस स्टडीज़ हैं, ट्वेंटी एट्थ मार्च को वेब एप्लीकेशन है, ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को आपका हिस्ट्री है, थर्टियथ मार्च को आपका अकाउंटेंसी है और उसके बाद है आपका फर्स्ट मार्च, फर्स्ट अप्रैल को होम साइंस है, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल को होम साइंस है और थर्ड अप्रैल को आपका सोशियोलॉजी है। देन फोर्थ अप्रैल को है आपका ये इस लैंग्वेजेस हैं, इलेक्टिव है, कुछ है, उर्दू इलेक्टिव है, संस्कृत इलेक्टिव है, देन उर्दू कोर है आपका, फ्रंट ऑफिस ऑपरेशन है, इंश्योरेंस है, इस तरह के कुछ एग्जाम, टैक्सेशन है, मल्टी मास मीडिया है। देन लास्ट एग्जाम है आपका फिफ्थ अप्रैल को साइकोलॉजी का। तो स्टूडेंट्स ये है आपकी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की डेट शीट, डेट शीट और ट्वेल्थ का जो एग्ज़ाम है वो आपके ट्वेंटियथ फैब से मेन स्टार्ट होंगे। ट्वेंटियथ फैब को आपका हिंदी का है, ट्वेंटी फोर्थ फैब को आपका इंग्लिश का है, ट्वेंटी एट्थ फैब को आपका केमिस्ट्री का है, सिक्स्थ मार्च को आपका फिजिक्स का है, इलेवेंथ मार्च को आपका मैथ्स का है, थर्टीन्थ मार्च को आपका फिजिकल एजुकेशन है और सिक्सटीन्थ मार्च को आपका बायोलॉजी एग्ज़ाम है। मेन एग्ज़ाम ये है आपके। और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करनी है। ये सेम जो यहाँ पर भी इंस्ट्रक्शंस दी हैं, ऐसे टेंथ के जो डेट शीट है उसमें भी दी है और ट्वेल्थ की भी जो डेट शीट है इसमें भी सीबीएसई ने इंस्ट्रक्शंस दी है, ये आपने फॉलो करनी है। ये मैं पहले आपको एक बार बता चुकी हूँ, ठीक है। तो students best of luck to all of you. अच्छे से आपने प्रिपेयर करना है और जो एग्ज़ाम्स हैं वो बहुत अच्छे से देने हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे कि आगे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much.